Hello guys, welcome to special education. So दोस्तों, आप लोगों ने एक ये वाली न्यूज़ तो सुनी रखी होगी कि दो दिन पहले सीएम का बयान था कि अब एक साल तक हरियाणा में कोई भी नई भर्ती नहीं आएगी। तो इसके बाद काफ़ी ज़्यादा बवाल खड़ा हुआ था और अपोजिशन पार्टी ने भी काफ़ी क्वेश्चंस उठाए थे, काफ़ी विरोध किया था। तो उससे रिलेटेड वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में इन्होंने एक नया बयान दिया और ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है। एंड न्यूज़पेपर की कटिंग दिखाया तो मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन क्या है, तो चलिए डिस्कस करते हैं और शॉर्ट में बताऊँगा। सो दोस्तों, ये आपके सामने न्यूज़पेपर की कटिंग है, बहुत सारा नहीं पढ़ना, जो मेन मेन पॉइंट है वो मैं आप लोगों को शॉर्ट में बताता हूँ। सबसे पहले हेडलाइन देख लेते हैं। बारह हज़ार तीन सौ सोलह पदों पर जल्द पूरी करेंगे भर्ती, मनोहर लाल खट्टर का ये बयान है। सो आप यहाँ से पढ़ो, ये लेफ्ट साइड में लिखा हुआ ना, इसमें उन्होंने कर्मचारी संगठनों की संगठनों की शंकाओं को दूर किया, कर्मचारी संगठनों की शंकाओं को दूर किया, कर्मचारी नेताओं की नई भर्ती, डीए व एलटीसी बंद करने पर विरोध भी जताया। सीएम ने कहा है कि कर्मचारियों को सत्रह परसेंट महंगाई भत्ते का लाभ मिलता रहेगा। इसके साथ साथ इन्होंने बोला कि बारह हज़ार तीन सौ सोलह पदों पर भर्ती का जो अंतिम परिणाम है वो जल्द निकाला जाएगा। सो कल इससे रिलेटेड कमेंट्स आए थे, मैंने रिप्लाई भी किया था। लोग कह रहे थे कि हमारा एग्ज़ाम हो गया, उसका रिजल्ट नहीं आया, क्या कैंसिल हो जाएगी, आएगा नहीं आएगा। तो मैंने जो बोला था कि आएगा, वो इन्होंने बोला कि उनका रिजल्ट जल्दी निकाला जाएगा। इनकी पहले लिखित परीक्षा आयोजित की जा चुकी है और लॉकडाउन की अवधि पूरी होने के तुरंत बाद परिणाम घोषित कर दिया जाएगा, इन्होंने लिखा है। ठीक है, आगे इन्होंने वही दूसरी बात है, हमारी भर्ती से रिलेटेड कोई बात नहीं है। और जो एक और जो भर्ती से रिलेटेड बात है वो यहाँ पे आपको राइट साइड में मिलेगी, रूटीन भर्ती प्रक्रिया जारी रखने की मांग। और जो वैकेंसीज आई हुई है, भर्तियाँ निकली हुई है, जिनके फॉर्म निकले हुए हैं, उनकी भर्ती को पूरी करने की मांग की जा रही है। यहाँ पे लिखा हुआ है, सरकार द्वारा नई भर्तियों पर रोक लगाने से हल्ला बोल समिति के युवा खास नाराज है। सरकार ने इस फैसले का विरोध किया है। सरकार के इस फैसले का उन्होंने विरोध किया। हल्ला बोल के नेता अनुपम का कहना है कि हरियाणा सरकार की ये घोषणा प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयार करने वाले छात्रों के सामने बड़ी मुसीबत खड़ी कर देगा। पहले से कोरोना महामारी के चलते अचानक हुए लॉकडाउन से छात्र व छात्राएं परेशानी में आ चुके हैं, जो कि दिल्ली, चंडीगढ़ और अन्य बड़े शहरों में रहकर विभिन्न परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। उनके सामने किराया देने और खाने की समस्या पहले से चल रही है और अब अचानक इस घोषणा से और परेशानी बढ़ेगी। सो इन पर काफ़ी फोर्स बनाया जा रहा है। तो ये जो रूटीन की भर्ती है ये भी आपकी कंटिन्यू रहेगी और ये इसको पूरा करना पड़ेगा इनको, ठीक है। सो आप लोग तैयारी कर रहे हो तो प्लीज़ तैयारी करते रहना, नेगेटिव मत होना, पढ़ाई मत छोड़ना, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और जो भी कैंडिडेट्स पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके यार बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लिया करो।